हफ्ते लॉन्च हो सकती है सरकार की एक और नई पेंशन योजना। जी हाँ दोस्तों, एक महत्वपूर्ण जानकारी निकल कर आ रही है और खबर के अनुसार सरकार अब जल्द ही एक और नई पेंशन योजना लॉन्च कर सकती है। तो कौन सी ये पेंशन योजना है, इसके बारे में आपको इस वीडियो में बताया जाएगा, जिसको जानने के लिए बने रहें आप इस वीडियो के साथ। तो सरकार ने जिस स्कीम का ऐलान आज से कुछ महीने पहले किया था, वो स्कीम अब जल्द ही लॉन्च हो सकती है। जानकारी के मुताबिक ये नई Pension Scheme 18 सितंबर को लॉन्च हो सकती है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं NPS वात्सल्य योजना की, जिसका ऐलान वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट पेश करते समय किया था। इस योजना के तहत माता-पिता अपने बच्चे के लिए पेंशन अकाउंट खोल सकते हैं। मालूम हो कि बच्चे की उम्र 18 साल होने पर अकाउंट रेगुलर NPS अकाउंट हो जाएगा और वहां पर मार्केट के अनुसार रिटर्न उस पर मिलेगा। NPS वात्सल्य योजना के तहत सभी इन्वेस्टर्स को एक साल में कम से कम एक हज़ार रुपये का निवेश करना होगा। बेनिफिट NPS में मिलेगा और अगर आपके नाम पर NPS है लेकिन बच्चे के नाम पर NPS वात्सल्य है तो आपको इसका फ़ायदा नहीं मिलेगा। ये एक बड़ा कंडीशन यहाँ पर है। लेकिन सरकार इस नई पेंशन योजना को 18 सितंबर 2024 को लागू करने जा रही है। अब से पहले कर्मचारियों के लिए और प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले कर्मचारियों के लिए ही NPS की सुविधा थी, लेकिन अब सरकार ने बजट में ऐलान किया था और 18 सितंबर को इसे लागू करने जा रही है कि अब NPS वात्सल्य योजना की शुरुआत होने जा रही है और ये शुरुआत 18 सितंबर 2024 को हो सकती है। तो इसके बारे में आपकी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लें और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जिससे हर एक यूजफुल अपडेट आप सबसे पहले देख पाएंगे।